हेलो फ्रेंड्स में हूं तुइन and welcome to my youtube channel technical service and automobile engineering तो मेरा आज का जो वीडियो है ये वीडियो actually गाड़ी का starting problem के उपर है तो मेरे पास एक गाड़ी आया जिसका starting problem हो रहा है तो इस गाड़ी में problem ये है कि गाड़ी crank हो रहा है लेकिन गाड़ी start नहीं हो रहा है तो आईए पहले क्या problem है इस problem को दिखा देते हैं फिर दिखा देते हैं किस से मना किस तरीके से आप ये problem को solve करेंगे तो दोस्तो मैं admission को on करता हूं तो on करने से आप देख सकते हैं यहाँ पे ECM का जो symbol है वो symbol cluster में नहीं आ रहा है उसके साथ साथ जो immobilizer का symbol है वो भी नहीं आ रहा है तो इस condition में तो गाड़ी crank होगा लेकिन गाड़ी start नहीं होगा तो यह देखके आपको यह देखके तो आप यह ही समझ जाओगा कि यह wiring system में कुछ problem है तो आएए देख लेते हैं तो friends आएए पहले हम fuse को check करेंगे और उसके बाद हम ECM को check करेंगे तो friends में पहले यह यह जो IP junction box है इसका जो fuse है ECU का वो देख लेते हैं तो यहाँ पर आगर आप देखेंगे तो यह जो है तेने आमपेर का fuse यह होता है ECM का मिन पावर का fuse तो यह fuse अगर काट जाए तो इससे भी आपका ECM का लाइड नहीं आएगा तो हम पहले इसको check करके देख लेते हैं तो यह fuse तो सही है काटा नहीं है तो फिट से लागा देते हैं फ्यूज को तो फ्रेंट्स आईए बाहर का जो fuse box है उसमें भी एक fuse है तो फ्रेंट्स यहाँ पर आप आगाद देखेंगे तो यह जो ECU का 20 Ampere का fuse है इस fuse को भी आप चेक कर लीजिए यह fuse भी सही है तो फ्रेंट्स आप मैं इसका जो ECM है यह ECM को बाहर निकलोंगा और बाहर निकल के देखोंगा कि यहाँ पर कुछ गड़बारी है की नहीं या फेर इसका जो पीन बगरा है पीन बगरा ठीक ठाक है की नहीं यह भी हो सकता है कि इसका जो पीन है पीन तूट जाने से भी आकसार यह प्रब्लेम होता है तो पहले ECM को देख लेते हैं इसका जो ECM को खोला और ECM को खोलने के बाद आप अगार धियान देंगे तो यह जो पीन है ECM में यह देखिए आप आप साइड नेजर में आ रहा है यह जो सालफर जमा हुआ है पीन में इसके वज़ाए से यह जो प्रब्लेम हो रहा है वेहिकल स्टार्ट नहीं हो रहा है और सम्टाइम वेहिकल अब भी हो जा रहा है तो इसको क्या करते है इसको पहले क्लीन करते है और क्लीन करके फिर लगाते है और देखते हैं क्या प्रब्लेम स्टार्व हुआ है या नहीं तो फ्रेंड्स मैं ECM का जो पीन है इसको क्लीन करने के लिए WD-40 उज़ करूँगा और उसके साथ एक मिही शीरीश के पर भी यूज़ करूँगा तो इससे हम पहले पीन को क्लीन कर देते है तो दोस्तों अगर आप धियान से देखेंगे तो इसका जो ECM है ECM का पीन में प फिट करते है और देखते है प्रोब्लेम सल्व हुआ है या नहीं तो मैं फिट कर दिया आप यह लाइड भी चलाया फिर से वेहिकल तो स्टार्ट हो गया स्टार्ट हो रहा है दिकल नहीं हो रहा है आप दोस्तों आगार यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो जरूर लाइक और कॉमेंट किजिए थैंक्यू